नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का super ias पर। सो भारत और रूस के जो आर्थिक संबंध हैं वो बहुत ही तेजी से बढ़ रहे हैं और अब russia की जो सबसे बड़ी कोल की कंपनी है उन्होंने ये घोषणा करी है कि वो india के अंदर अपना एक डेडिकेटेड ऑफिस स्थापित करना चाहते हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये वाली खबर आज से दो दिन पहले खबर सामने आई थी, Russia's largest coal company is in talks to set up an India office. तो हम लोग यहाँ पे बात करेंगे सबसे पहले तो ये कौन सी coal company है जो कि भारत में आकर के अपना एक डेडिकेटेड दफ्तर खोलना चाहती है। उसके बाद जो russia से कोल आएगा इसकी पेमेंट्स कैसे होंगी, इसका ट्रांसफ़र कैसे होगा उसको भी समझा जाएगा और इस पूरी की पूरी डेवलपमेंट के दोनों देशों को क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं उसके बारे में चर्चा भी हम लोग करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है anirudh. यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए telegram channel के माध्यम से कर सकते हैं। ऑल राइट, सो जब से ये russia यूक्रेन के बीच में तनाव शुरू हुआ है तब से ऑलमोस्ट ऐसा मान लीजिए कि india जो है वो russia से कोल को बहुत ही तेजी से खरीद रहा है। ये वाली खबर आपके सामने जून 18 2022 की है, जब ये हमें देखने को मिला कि india का जो रशियन कोल बाइंग है ये एकदम से बढ़ गया था because जो russia के ट्रेडर्स थे वो india को पर्टिकुलरली अच्छा डिस्काउंट ऑफर कर रहे थे। इसमें russia के बड़े-बड़े कोल ट्रेडर्स जैसे कि एस यू ई की ए जी, उसके बाद के टी के, साइप्रस बेस्ड कार्बो वन, इन सभी ने अपने दामों को काफी कम कर दिया था सो that basically जो इनका कोल है वो इंडियन परचेज के लिए और भी अट्रैक्टिव हो सके। और इसके बाद जो बड़ी डेवलपमेंट सामने आई थी वो अगस्त के महीने में सामने आई थी, जिसमें russia से जो india की तरफ आने वाला कोल था वो इतना बढ़ चुका था कि Russia became the third largest supplier of coal to India. Traditionally बात करें तो russia जो है वो बेसिकली सिक्स्थ लार्जेस्ट सप्लायर होता था behind Indonesia, South Africa, Australia and USA. लेकिन इस पर्टिकुलर डेवलपमेंट के बाद russia ने बेसिकली ऑस्ट्रेलिया और यूएसए को पछाड़ दिया और वो इंडोनेशिया, साउथ अफ्रीका के बाद नंबर 3 पे पहुंच चुका था। आप लोग यहां पे देख सकते हैं Russia becomes India third largest coal supplier in the month of July. ये जो था ये लेटेस्ट डेटा था जो कि बता रहा था कि india और russia के बीच में जो कोले का आदान प्रदान है या फिर बेसिकली जो कोले का इंपोर्ट है russia, india के द्वारा वो काफी ज्यादा बढ़ चुका है। नाउ अब जो डेवलपमेंट सामने आई है वो ये है कि that Russia's largest coal supplier, जिसका नाम है Siberian coal energy company, popularly called as S U E K, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं it is Russia's largest coal supplier, जिसको कि सन 2001 में स्थापित किया गया था और ये जो है कंपनी, इसका मुख्यालय आपको मॉस्को में देखने को मिलता है। ये वाली कंपनी अब भारत में आकर के बेसिकली अपना एक डेडिकेटेड ऑफिस बनाने की कोशिश कर रही है। इस पर्टिकुलर कंपनी के जो सीईओ हैं मिस्टर मैक्सिम बसोव, उन्होंने यहाँ पर एक इंटरव्यू में बताया कि हमारी कंपनी के जो शिपमेंट्स हैं भारत को जो पहले बहुत ही कम हुआ करते थे वो अब बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुके हैं और अभी भी और तेज़ी से बढ़ रहे हैं। बल्कि इनके द्वारा जो एक स्टेटमेंट दिया गया है, इन्होंने कहा कि कुछ-कुछ महीनों में we registered an increase of 50% और more year on year, whereas Russia used to supply 5 to 7 million tons of coal per year, now it supplies about 2 million tons per month. यानी कि जब एक तरफ Russia पूरे साल में केवल 5 से 7 मिलियन टन का कोयला सप्लाई करती थी, आज की घड़ी में Russia केवल एक महीने में 2 मिलियन टन के आसपास का कोयला केवल और केवल भारत को सप्लाई कर रही है। क्लियरली जो Russia के एक्सपोर्ट्स हैं India को वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके हैं। और अब ये दफ्तर वो इसलिए खोलना चाहते हैं बिकॉज उनका ये मानना है, उनका ये उम्मीद है कि अगर हम लोग एक डेडिकेटेड ऑफिस खोलते हैं then we can increase the coal supplies to India by up to 10 million tons a year. और साथ ही में अगर हम लोग लॉजिस्टिकल चैलेंजेस को भी एड्रेस कर लेंगे तो ये वाले आंकड़े तक पहुंचना और भी आसान हो जाएगा। अगर बात करें इसमें लॉजिस्टिक्स को लेकर क्या करने वाले हैं तो आपको मालूम होगा I N S T C के बारे में, that is the international north south transport corridor. दोस्तों ये वाला जो कॉरिडोर है इसके, इसको लेकर ऑलरेडी व्यापार शुरू हो चुका है। India, Russia, ईरान तीनों ही इसको लेकर व्यापार करना शुरू कर चुके हैं। और अब ये वाला जो एरिया है, ये वाला जो पूरा का पूरा रूट है, इसी के माध्यम से ये लोग कोशिश कर रहे हैं कि भारत तक कोल पहुंचाया जाएगा। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये वाला रूट सेंट पीटर्सबर्ग से शुरू होता हुआ भारत के मुंबई तक आता है, वाया ईरान होते हुए आता है और इसी लाल वाले रूट को यहाँ पे I N S T C का नाम दिया गया है। बल्कि अगर आप देखें ये वाला रूट इतना ज़्यादा सक्षम माना गया है कि सुएज कैनाल का रास्ता जो कि अपने आप में बहुत ही छोटा माना जाता था, उसमें भी अगर आपको Russia से भारत तक सामान भेजना है तो अप्रॉक्सीमेटली 45 टू 60 डेज लगते थे। लेकिन अगर आप ये वाले रास्ते का इस्तेमाल करते हैं तो आप मात्र 25 दिन में सेंट पीटर्सबर्ग से मुंबई तक किसी भी सामान को भेज सकते हैं। ये वाला रास्ता ना केवल यहाँ पे टाइम बचाएगा बल्कि पैसे को भी काफ़ी ज़्यादा बचाता है। और इस रास्ते पर ऑलरेडी India Russia जो है वो आपसी अपना ट्रेड करना शुरू कर चुके हैं। अगर बात करें पेमेंट्स की तो यहाँ पे इसी पर्टिकुलर कंपनी के जो सीईओ हैं बेसोव जी, उन्होंने यहाँ पर यह भी कहा है कि हम लोग पेमेंट्स को लेकर भी ऑलमोस्ट सभी चीज़ें सुलझा चुके हैं, बिकॉज जो पेमेंट्स हैं रशियन सप्लायर्स को वो अब दी जा रही हैं तीसरी कंट्रीज़ की करेंसीज में, जैसे कि चाइनीज़ युआन हुआ, यूएई का डरहम हुआ, हांगकांग का डॉलर हुआ। और ये वाली कहानी भी ऐसा नहीं कि पहली बार होगी, बिकॉज इसमें India के कई सारे जो टॉप सीमेंट मेकर्स हैं जैसे कि अल्ट्राटेक हुआ, वो भी यहाँ पे रशियन कोल की पेमेंट चाइनीज़ युआन में ऑलमोस्ट पिछले दो ढाई महीने से करते आ रहे हैं। बेसिकली ऐसा मान लीजिए कि अभी तक जो भी चैलेंजेस थे वो धीरे-धीरे हमने रिजॉल्व कर ली है और अब नाउ वी आर एक्चुअली यहाँ पे बहुत ही बड़ा कदम लिया जा रहा है कि जो बहुत ही बड़ी कंपनी है वो भारत में आकर अपना दफ्तर खोलेगी। पेमेंट्स का यहाँ पे सिस्टम रिजॉल्व हो चुका है, लॉजिस्टिक्स चैलेंजेस को हमने एड्रेस कर लिया है, अब जो है केवल इन चीज़ों के ऊपर कैपिटलाइज करने की आवश्यकता है।
इसके अलावा अगर बात करें तो ये पूरा का पूरा जो प्रोजेक्ट है इसका फायदा दोनों देशों को किस तरीके से होगा। एस यू ई के जो है वो केवल कोल में नहीं बल्कि India में अन्य एनर्जी प्रोडक्ट्स में भी आकर के इन्वेस्ट करेगा। इसका फायदा भारत को अपने जो पेरिस क्लाइमेट समिट के गोल्स हैं उसको अचीव करने में भी फायदा मिलेगा। इसके अलावा इस कंपनी ने यह भी कहा है that the company will be working with many partners in both the energy and the metallurgy sectors and will look to start investing in Indian coal और एनर्जी प्रोडक्ट्स। इसके अलावा जो इसमें एक और बड़ा फायदा है वो ये है, यही वाली कंपनी इसके पहले before the American sanctions on this particular company, ये कंपनी यूरोप और जापानीज मार्केट्स में अपने कोल को भेजती थी, लेकिन उन मार्केट्स में भेजने के लिए जो कोल जाता था वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिंजेंट एनवायरमेंटल रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के बाद वहाँ पे पहुँचाया जाता था। आज वही वाला जो कोल है वो India में आएगा, यानी कि अब India को इको फ्रेंडली क्लीन कोल मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। सो, इसको अगर हम समराइज करें तो बेसिकली ये है कि Russia जो कि एक टाइम पे भारत में केवल 5 to 7 million tons per year supply करता था कोयले की, वो आज की घड़ी में 2 मिलियन टन कोयले की सप्लाई कर रहा है, वो भी केवल एक महीने में। ये जो सबसे बड़ी कंपनी है Russia की, अगर ये भारत में अपने दफ्तर को खोलती है उस केस में it will be supplying approximately 10 million tons per year, जो कि काफ़ी बड़ा यहाँ पे आंकड़ा होता है। बल्कि कंपनी ने यह भी कहा है कि ऑलरेडी पहले छः महीने में जो इनका शिपमेंट है India को कोयले का, वो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। 2021 के संदर्भ में ये वाला शिपमेंट है ये ऑलमोस्ट टू एक्स हमें देखने को मिल चुका है। आप क्या सोचते हैं इस डेवलपमेंट के बारे में, क्या-क्या फायदे हमें देखने को मिल सकते हैं, डेफिनेटली बताइए कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि Testbook आपके लिए लेकर आया super coaching, जिसमें कि आप लोग एक सिंगल सब्सक्रिप्शन के माध्यम से अपने घर बैठ के India के बेस्ट UPSC इंस्टीट्यूट्स की मदद से अपनी तैयारी को आगे बूस्ट कर सकते हैं। इसमें आपको स्टडी नोट्स, डाउट रेजोल्यूशन का प्लेटफॉर्म और मॉक टेस्ट उपलब्ध करवाए जाएंगे। हमारे द्वारा भी आपको लेक्चर्स अवेलेबल करवाए जाएंगे और ये सभी की सभी चीज़ें आपको अवेलेबल करवाई जाएंगी मात्र चौबीस सौ रुपये प्रति मंथ में, अगर आप लोग मेरा coupon code A two sir इस्तेमाल करते हैं। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.